हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका फिर से मेरे वीडियो में तो आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे सी टी टी का पेपर नमबर टू में सामजिक विज्ञान जिसके बारे में हम लोग अलए डिसकस कर रहे थे उसके बहुत सारे चेप्टर हमने डिसकस किये अब उसी करम में अगला चेप्टर है कि जब मौरवंस का सासन खत्म हो जाता है और उसके बाद जब भारत के संपर्क बाहर के लोगों से बताए जाते हैं कुसाण सासन जो होता है और उसके लाबा जो संगमकाल था चेर चोल और पांड इन राजवंसों के बाद या फिर इन राजवंसों के संकच बाहरत में और कौन से कौन से राजवंस भाहरत में पिक्सित होई थे, कौन से कौन से राजवंस था, गुप्तभनस, उसके लाबा हर्स वर्दन राजार होई थे और दक्षिर भारत में चालुक के पलव इन सभी लोगों ने अपनी जो तागत उसको बढ़ाया था सक्षाली सासक बने थे और इसके बाद इसलाम भारत में कैसे आया था तो इन टॉपिक्स के बारे में इस चैप्टर में बात होगी तो आप लोग ध्यान दीजिए क्योंकि इसी या फिर इनी टॉपिक से रिलेटेड में कुश्चन साफ से प्रक्टिस सेट में पूछूँगा तो तब आपको बताने में बहुत साहता मिलेगी और जब आप प्रक्टिस सेट कर लेंगे तो आपको प्रक्टिस हो जाएगी और प्रक्टिस हो जाने पर एक्जाम के टाइम पर आप आराम से कुश्चन दे सकते हैं ठीक है तो शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि जब समय बीटा गया जैसा कि हमने देखा था मैं फिर से आपको बताता हूँ कि हडपा काल का समय आया हडपा का समय कफ से कफ तक था पचीस सो मैं हर एक चेप्टर में आपको इसलिए बताता हूँ कि आपको याद रहेगा पचीस सो से लेकर 1750 इस्वी पूर्व इसके बाद समय आया बैदिक काल का बैदिक काल को दो भागों माटा था आपने पढ़ा पूर्व बैदिक काल या फिर रिगवेदिक काल और उत्तर बैदिक काल इनका समय कफ से कफ तक था 1500 इस्वी पूर्व से लेकर के शिक्स हंड्रेड एस्वे पूर्ग ठीक है उसके बाद महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था और महावीर स्वामी का जन्म हुआ था जिन्होंने बौद धर्म और जैन धर्म का प्रचार प्रसार किया था और मुख प्रवर्टा किसके माने जाते हैं इन बंसों के बाद भारत में जो सबसे पहला प्रथम सामराज जो उत्पन हुआ था वो था मौरे सामराज जो मौरे सामराज भारत में आया था तो मौरे सामराज में बहुती बड़े-बड़े राजा हुए थे और उनमें से सबसे जो जिन्होंने मौरे सामराजी की स्थापना की थी उनका नाम था चंद्रकुप्त मौरे चंद्रकुप्त मौरे के बाद हुए थे बिंदुसार और समराट असोक तो मौरे सामराजी की स्थापना कब हुई थी शुरू या चंद्रकुप्त मौरे ने स्तापना की थी 324 VC यानि कि ईसा पूर तो धीरे धीरे समय बढ़ रहा है आप देखते गए जब मौरेर सामराज का पतन हो गया समराट असोक के बाद कोई बड़ा अच्छा सा राजा नहीं आ पाया तो मौरेर सामराज के पतन के बाद भारत में बहुत सारे छोटे छोटे राज्यों के उत्पत्ती हुई बहुत सारे राज बने तो उन छोटे छोटे राज्यों के बाद जैसा कि हमें देखने को मिलता है कि भारत में और भी कुछ राजाओं को नाम मिलते हैं जैसे कि कुसार्ड राजा थे जो कनिस्क जिसका सबसे बड़ा राजा था उसके अलावा संगमकाल संगमकाल में जो चेर, चोल और पांडिया राजवन जिन्होंने उस अच्छी भारत में अपनी अच्छी पहुँच बनाई थी और उसके बाद जाने कि इन लोगों के बाद जो चौथी सताबदी थी चौथी सताबदी मेंस 301 इसवी से लेकर के 399 इसवी तक को बोलेंगे चौथी सताबदी ठीक है तो जो चौथी सताबदी थी उसमें मगद में एक नए सामराज़ का ओदे हुआ जैसा कि आपने देखा था महाजनपत जब पढ़ा था तो मगद जो कि सबसे बड़ा महाजनपत था चंद्रकुप्त मौरे से लेकर के आगे जितने भी बड़े राजा आए हैं हिंदू आज़ा इसपेसली वो सभी मगद के राजा ही रहे हैं और मगद के माद्यम से उन्होंने पूरे के पूरे भारत पर कबजा किया है जो कि बर्तमान में बंगलादेश, अफगानिस्तान और पाकिस्तान इसको मिला करके तो अब बात करेंगे कि जो चोथी सिदाब्दी में नया सामराज्य बना था जिसका नाम था गुप्त सामराज तो उत्तर भारत में इस सामराज का जयातार भूभाग था या जयातार यूं कहिए आप शासन था उत्तर भारत में क्या था ये जो गुप्त बंस था इसका सबसे जयादा शासन था और भारत के अगर इतिहास को देखा जाए ठीक है गुप्त काल को बोला जाता है बारत के इतिहास का स्वानड यूग और जो गुप्त बंस की अगर हम बात करें तो गुप्त बंस का सासन है जो सुरू किया था श्री गुप्त ने तीसरी सताब्दी में सुरू किया था गुप्त बंस ने और तीसे सितापदी के बाद इसके जो सबसे अच्छे राज़ा हुए थे गुप्त बंस में स्रीगुप्त के बाद वो थे चंद्रगुप्त प्रथम जो कि प्रथम स्वतंत्र सासक था गुप्त सामराजी का और उसने खुद को महाराजा धिराज की उपादी धरन की थी अभी दोस्तों यहाँ पर एक चीज है डाउट वाली जो आपको बताये देता हूँ कि चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त प्रथम और चंद्रगुप्त दुतिये इनमें बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं होना है याद रखिए, चंद्रगुप्त मौर्य कब हुए थे? Before Christ, यानि कि इस्वी पूर्व में कब हुए थे वो? 324 इस्वी पूर्व में यानि कि 4thी सताबदी इस्वी पूर्व और चंद्रगुप्त जो पूर्थम थे वो कब हुए थे? 4thी सताबदी इस्वी में, ठीक है? याद रखना इस चीज को 3rdी सताबदी में स्रीगुप्त ने गुप्त वंस की स्थापना की थी और चंद्रगुप्त जो पूर्थम थे उन्होंने गुप्त संबत भी है, जिसके इस्थापना चंद्रगुप्त पूर्थम ने की थी 319 से लेकर के 320 ECB में और जो गुप्त संबत और शक्त संबत इसके वीच में 24 साल का अंतर है चंद्र गुप्त पर्थम के बाद गुप्त बंस के सासक बने थे समुद्र गुप्त अभी हम देखेंगे समुद्र गुप्त के जीवन के बारे में गुप्त बंस के बारे मैंने आपको बता दिया कि गुप्त बंस के सासन का प्रारंब किया था स्री गुप्त ने तीसरी सताबदी में और चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त बंस के पहले सुतंतर सासक थे जिने महाराजा दिराज कहा जाता था चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त संबत की स्थापना 319 से 320 ECV में की थी और गुप्त संबत शक संबत के बीच में 24 सालों का अंतर भी था चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त बंसका सासक संद्रगुप्त बना जो कि चंद्रगुप्त प्रथम का वेटा था संद्रगुप्त के बारे में जितना कहा जाए उतना कम है क्योंकि समद्र गुप्त जो कि गुप्त सामराज के सबसे यसस्वी राजा हुए थे जिन्हें कि भारत का नैपोलियन भी कहा जाता है नेपोलियन जो कि अपनी दूर दरसिता के लिए बहुती प्रसिद्य था उसी तरह से समद्र गुप्त भी अपनी दूर दरसिता के लिए बहुती प्रसिद्य थे आप इस बात का अंदाजा ऐसे ही लगा सकते हैं कि समद्र गुप्त के सासन में अफगानिस्तान से लेकर के साउथ तक मगत का सामराज्य था 335 इस्वी पूरुप से लेकर के 380 इस्वी पूरुप तक समद्र गुप्त ने सासन किया था भारत में कव किया था 335 ईसवी पूर्म से लेकर के 380 अब यहाँ पर यह गलत है इसवी पूर्म नहीं है इसवी है 335 इसवी से लेकर गे 380 इसवी तक शासन किया था इन्हें भारत का नेपोलीन भी कहा जाता है अभी देखेंगा हम समद्र गुत की प्रससथी के बारे में हरिसेंड जो की प्रिसिद्ध कभी है, इनका नाम भी आपने सुना होगा, तो इने भी याद रखिए, जो हरिसेंड है, वह समद्रगुप्त के दरवारी कभी थे, इसी तरह से जो असोगोस थे, बुद्ध चरित के रसनाकार, वह कनिस्क के दरवारी कभी थे, और यह जो प्र और यह एक अविलेख है जिसे कि प्रसस्ती नाम से भी जानते हैं इसका आर्थ होता है प्रसंसा करना यहां पर जो खुदा हुआ जो किरा गया है उनकी असुक के इस्तंब पर समुत्रकुप्त के बारे में तो उनकी प्रसस्ती है क्यूंकि उसमें उनकी प्रसंसा की गई है प्रसस्तियां भारत में बहुत ही पहले से लिखी जा रही है, सब को मालूम है जैसे कि गौत्मी पुत्र शात करनी, उनके बारे मैंने बताया था ये साथ वाहन बंस के सबसे यसस्वी राजा हुए थे तो उनकी प्रसस्ति भी मिली है, लेकिन गुप्तकाल में जो प्रसस्ति है, इनका महत बहुत ही जादा बढ़ गया था समुद्र गुप्त की प्रसस्ति है, उसमें जो उसके दरवारी कभी हरिसेंड ने चार अलग अलग प्रकार के राजाओं और उनके प्रती समुद्र गुप्त की नीतियों का वर्डन किया है जो प्रसस्ती है उसमें समुद्र गुप्त के बारे में चार अलग अलग टाइप के राजाओं के बारे में बताया है तो उनमें 4 टाइप कौण से-कौण से है एक तो थे आरिया वर्त आरिया वर्त मतलब था जो कि भारत का उत्तरी चТर जादा था उत्तर भारत जैसे बोलते हैं आप तो इस एरिया में उस समय नोशासक थे उत्तर भारत में समुद्र गुप्त ने उन सभी को हरा करके उनके राज्याओं को अपने सामराजी में मिला लिया था तो यहां से आप देख सकते हैं कि उत्तर भारत पूरा का पूरा समुद्र गुप्त के अंडर था अभी अगर देखें अगला जिसके बारे में अरिसेन ने बताया है उस अविलेख में कि आर्यावरत के वार दक्षणापत के 12 सासक आते थे दक्षणापत मीज जिसवार साथ बहानों का सासन था यानि कि दक्षण की और जाने वाला रास्ता तो दक्षिड के जो बारा सासक थे इन सभी को समुद्र गुप्त ने हरा दिया था और इन्हें दुबारा से सासन करने की अनुमती भी दे दी थी तो इस तरह से उत्तर भारत और दक्षिड भारत पूरा का पूरा समुद्र गुप्त के अधीन था और है प्रियाग प्रसस्ती जो प्रियाग प्रसस्ती है वहां से समुद्र गुप्त के विशे में जानकारी मिलती है कि उसने असुमेग यग भी किया था और असुमेग यग से क्या होता है आपको बताया था कि असमेग यग से समुद्र गुप्त की बिजय के अलावा उसके सामराज जिविस्तार पड़ोसी देसों के साथ संबंद और अन्य राजाओं द्वारा उसके अधिनता से विकार करना बिबाह संबद आदि की भी जानकारी मिलती है तो ये तो बात होगी भारत देस के बारे में अभी बाहर के जो इलाके हैं उनके जो राजा थे जैसे के कुसाड कुसाड राजा कहां के थे बाहर के थे खास करके मद देशिया और जिन्होंने संदुर नदी तक अपना सासन किया था और शक बन सके थे जो राजा बाहर के इनम स्री लंका के सासक भी थे जो आज अफगानिस्तान पाकिस्तान बंगलादेश और ये स्री लंका ये सभी के सभी इलाके थे जो कि समुद्र गुप्त के अंडर थे समुद्र गुप्त के बाद जो राजा हुए थे वो हुए थे चंद्र गुप्त दुतिये जैंका नाम आपने सुना होगा 380 इस्वी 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 तक इन्होंने सासन किया था समद्रगुप्त के बाद वैसे तो सासक हुए थे रामगुप्त लेकिन रामगुप्त एक अच्छे सासक सावित नहीं हुए उनके बाद चंद्रगुप्त दुतिय सासक बना और चंद्रगुप्त दुतिय अपने दर्वार में जो विद्वान और कलाकार थे उनको आस्रे देता था उनके दरवार में नो रत्न थे जिनमें मुख्य नाम है नो रत्नों के आप देखेंगे कि कालिदास, धनवंतरी, छपड़क, अमर सिंग, शंकू, वेताल भट, घटकरपर और बरहामेरी कालिदास और बरहामेरी के नाम आपने सुने होंगे, बहुती महान ये नो रत्नों में से रत्न है और एक और है वर रुच्ची, तो चंद्रकुप्त दुत्री के सासनकाल में चीनी यात्री फायान जो कि 399 एस्वी पूर्व में आया था और 412 तक रहा ये भी भारत यात्रा पर आया था और इसने अपनी भारत यात्रा का बेवरन भी लिखा है लेकिन कहीं भी समराट का कोई भी उल्लेख नहीं किया है बात अगर कालिदास की की जाए तो कालिदास को जो नाटक थे उनमें राजा और जो ब्रामर थे वे संस्कत बोलते थे और बाकी जो लोजनता थी वे अपनी प्राक्रत भासा बोलते थे कर्ड़ास ने जो अभिगान साकुनतलम जिसकी रचना की है उसमें नोंने महाराजा दुस्यंत और सकुनतला के वीच प्रेम प्रसंका भी बढ़न किया है तो चंद्रगुप्त दुति जो कि समुद्रगुप्त के बाद एक योगिशासक हुआ था गुप्त सामराजी का उसने भी 380 से लेकर के 412 ईश्वी तक सासन किया और फायान जो कि एक चीनी तीर थे यात्री था वह चंद्रगुप्त दुति के समय भारत आया था जैसा कि हम बात भी कर रहे थे कल के वीडियो में और इसके अलावा चंद्रगुप्त ने 9 रतनों को अपने दरवार में रखा था गुप्त सामराज के पतन के बाद चटमी और जो चटी सताप दी थी उसमें एक नए बंस की उत्पत्ती हुई या उद्वव हुआ वो बंस था पुस्य भूती राजबंस कौन सा बंस था पुस्य भूती बंस था जिसके एक महान राज़ा थे हर्स वर्धन के नाम से आप जानते होंगे तो पुस्य भूती जो राजबंस था वह वर्धन राजबंस के रूप में जाना जाता है और पुस्य भूती बंस की स्थापना पुस्य भूती ने हर्याना के अंबाला जले के थानिस्वर नामकिस्तान पर की थी तो जो हर्स बर्दन जो राजा था वह कहां का था था थानिस्वर का राजा था और हर्सुबर्दन का जो शासन काल हुए हूँदों से हुए संगर्स के कारण बहुती ज़यादा प्रसिद्ध है और अगर मघत सामराजजे के बाद कोई दूसरा सासा कुस्त में इतना ताकतवर हो पाया था तो वो हर्सुबर्दन ही थे क्योंकि मगत सामराज enactar बद ने जो शासन किया था उन्हें मगत पर भी दे लिया था मगत को भी अपने कपजे में ले लिया था हर्स बदन है उन्हें लगफ़च चो देशा सो वर्स पहले जानी कि चेह सो शैसे से लेकरके 647 इस्वी तक उत्री भारत के चेतरों पर शासन कीया अभी जैसा कि आपने जाना कि यह ठानिस्थर के राजा थे कहां के थे ठानिस्थर जो की अंबाला में हर्याना में वरृत्वान में लेकिन ठानिस्थर के राजा होते हुए इननोंने जो अटेक किये थे वो किये थे मगद पर और बंगाल पर यानि कि अपने पूर्वी हिस्सों पर और यहाँ पर जीत भी हासिल की थी और उत्तर भारत पर इन्होंने शासन किया था इनका सासनकाल था 606 इस्वी से ले करके 647 इस्वी यानि कि सात्मी सदाप दी हर्सवर्दन के दर्वारी कभी थे बाणभट जिन्होंने संसकत में उनकी जीवनी हर्सचरित लिखी है ये भी बहुत ही फहमस कभी है बाणभट याद रखिये जैसे कि अस्टोगोस कनिस्की के सासनकाल में कालिदास और बरहा मिरी ये हैं चंद्रगुप्त विक्रवाईत के सासनकाल में इसी तरह से बाणभट जिन्होंने लिखी है हर्सचरित ये हैं हर्सवर्दन के सासनकाल में इन्होंने हर्सवर्दन की जो हर्सचरित है उसमें उसकी बंजावली से सुरुवात करते हुए उसके राजा वनने तक का वर्ण किया है जैसे चंद्रगुप्त विक्वायत के सासनकाल में फायान ने विजिट किया था भारत का उसी तरह से चीन का तीर्थियात्री था वेंसांग वह भी कापी समय के लिए हर्स वर्दन के दरवार में रहा था वह भी एक चीन का तीर्थियात्री था हर्स के बारे में भी जानेंगे थोड़ा सा हर्स वर्दन अपने पिता के सबसे बड़े वेटे नहीं थे बलकि उसके पिता और उसके भाई की म्रत्यु के बाद वह उस सासन के उतरादिकारी बने और वह थाने सर के राजा बने उनके एक बहनुई थे जो कि कन्नोज के शासक थे लेकिन जब बंगाल के सासक ने उने मार डाला था तो हर्स वर्दन ने गुस्सा हो करके पहले तो कन्योज को अपने अधीन किया और बंगाल पर आक्रमर्वी किया कहा जाता है कि हर्सवर्दन कभी भी राजगद्धी पर अकेले नहीं बैठे या उन्होंने राजगद्धी को कभी भी शासन नहीं किया उन्होंने हमेशा अपनी बेहन जिनके पती को मार दिया गया था कन्योज में उनको सासन या कुर्सी पर बैठाया और कभी-कभी कुछ बिद्वान बोलते हैं कि हर्सवर्दन और उनकी बेहन दोनों लोग ही राज सिंगासन पर एक साथ बैठते थे और सासन को चलाते थे हर्सवर्दन ने शादी भी नहीं की थी जिसकी वएसे उनका कोई आगे राजवन्स भी नहीं रहा लेकिन हर्सवर्दन ने अपने बहनोई की या अपने बहन के प्रतसोत के लिए बंगाल के सासक बंगाल पर अटेक भी किया और मगद और बंगाल को जीत करके उन्हों सफल उन्हें मगद और बंगाल को जीत करके मिली थी, उतनी सफलता उन्हें अन्हें जगेया पर नहीं मिली, खास करके दक्षण एरिया में, जब उन्होंने नर्मदा नदी के पार करके दक्षण की और बढ़ने की कोशिज की, तो उस समय जो चालुक की नरेश्थे पुलिकी एसं कुम्ब में अपनी 12 साल, जो कि कुम्ब 12 साल के बाद लगता है, कुम्ब में 12 साल में जितना भी धन कमाया होता था, उस पूरे के पुले धन को लोगों को दान कर दिया करता था, और खाली हाथ लोट जाया करता था, और हर एक 12 साल के बाद फिर से कुम्ब के पास आता था, और अपना पूरा का पूरा कमाया हुआ धन लोगों को दान कर दिया करता था हर्सवर्दन ने कभी भी गद्धी नहीं की, राजगद्धी पर नहीं बैठे हमेशा अपनी बेहन के साथ बैठे और उनका पूरा का पूरा जीवन सिर्फ जनता की सेवा और अपने सासन को बढ़ाने में ही रहा उनके सुरुवात में ही उतके जिवन में अतने कश्च थे कि उन्होंने आगे साधी भी नहीं की और नहीं अपने राजबंस को आगे बढ़ाने का कोई सोचा हरसबरदन का सासनकाल के बारे हैं आफको मौलूं चला जैसे कि पहले संगमकाल था, संगमकाल की बाद सातवाहन बंस आया, इसी तरह से फिर पल्लव और चालुक की राजबंस थे, ये भी साउथ में काफी मजबूत सासन इनों ने चलाया था, तो पल्लव और चालुक की बंस था यो छे और सातमी सदी में दक्षिट भारत के सबसे महत्वपूर राजबंस थे, पल्लवों का राजज, उनकी राजधानी कांची पुरम के आसपास के छेतरों से लेकर काविरी नदी के डिल्टा तक फैला था, काविरी नदी आपको मालूम है, जिसका विबाद तमिलनाडू और करनाटक में अक्सर चलता रहता है, साउथ की काविरी नदी के बारे में आप जान लीजिए कि 95% काविरी का पानी सिचाई में यूज हो जाता है, भारत का सबसे ज़्यादा अगर परसेंटेज देखा जाए तो इसका पानी ही यूज होता है सिचाई में, तो जो काविरी नदी का डिल्टा था, वहां तक पल्लवों का राज्य और उनकी राज्धानी कांचीपुरं का एरिया फैला हुआ था, और जो चालुक्यों का राज्य था, वहें उनसे उत्तर में था, कृष्णा और तुंग भद्रा नदियों के बीच में था, ठीक है, आप अगर मैप में देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि पल्ल और चालुक्यों की राज्य कहां कहां तक थे, चालुक्यों का था, कृष्णा नदी और तुंग भद्रा नदी के बीच में, जो कि पल्लवों से उत्तर में है थोड़ा, आंद्रप्रदेस, यह यूं कही है, आंद्रप्रदेस और तलंगाना बरतमान में हैं, उस एरिया में और जो कावेरी और उसके नीचे का एरिया है, जहांपर की पल्लवों का राज्य था, वह है आजकल तमिलनाडू और केरला का एरिया कहा जाता है चालुक्यों की राजधानी एहोल थी, जो की एक फ्रमुक व्यापारिक केंदर थी, और धीरे-दीरेया धार्मिक केंदर भी बन गई, जहांपर बहुत सारे मंदिर थे और जैसा की मालुम है, यह पड़ोसी राज्य थे, इसलिए एक दूसरे पर अक्सर हमला करते रहते थे पुलिकेशन दुतिये, जो की चालुक्यों के सबसे प्रिसद राजा थे, जिन्होंने राजा हर्सवर्दन को साउथ में आने से रूख दिया था, या उन्हें बहुती मजबूर ठकर भी दी थी, उन्हें हराया था तो जो पुलिकेशन दुतिये हैं, वह सबसे प्रिस्द चालुक के राजा थे, और उनके दर्वारी कभी थे, रवी कीर्ती, तो रवी कीर्ती ने जो पुलिकेशन दुतिये के बारे में जो रचनाएं की हैं, तो उन्होंने बताया है कि पुलिकेशन दुतिये, पूर्व औ दुर्वल हो गए और उसी समय एक नई राजवन्स का उदवब हुआ जो कि था राष्ट्रकूट तो राष्ट्रकूट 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 राष कि इनमें जो भी राजा हुए तो उन्होंने अपने आपको अलग अलग अपादियों से नवाजा था जैसे कि कोई महाराजा दिराज बोलता था तो कोई तरभुवन चक्रवर्तिन बोलता था तो अलग अलग उपादियां दीती इन्होंने खुद को ही और वे अपने सामंतों के साथ ही साथ किसान व्यापारी और ब्राहमनों के संगठनों के साथ अपनी सथा की सważiddarी करते थे और इन सभी राज्यों में जो अत्पादक थे यानि कि किसान थे जो पसुपालक थे कारीगर थे या फिर उनकी जो संसादन है ये सभी इनी से खटे किया जाते थे और इनको अक्सर अपने उत्पादों का एक हिस्ता त्यागने के लिए मनाया या फिर मजबूर किया जाता था और कभी-कभी इस हिस्से को लगान मान करके बसूल लेते थे क्योंकि प्राप्त करने वाला भू स्वाम में होने का दावा करता था और कुछ राजा थे इनमें से जो कि पहले की तरह सुसंगठित सेना भी रखते थे जिसमें की हाती, रत, घोड़सवार और पैदल सिपाई होते थे और कुछ लोग ऐसे थे जो कि कुछ सेननाईकों को रखते थे और वे सेननाईक ऐसे थे जो कि ज़रुत पढ़ने पर सेना उपलब्द कराते थे और वे साथ में यो दुहूमे में चलते भी थे अगर पल्लेवों के जो अविलेखा उनको देखा जाए तो इस्थानिय सवाओं की चर्चा है इनमें से एक ब्राहमण भूस्वामयों का संगठन जिसे सवा कहते थे उसके बारे में भी चर्चा की गई है तो यहां तक जो सासन था जहां तक कि आपने देखा चंद्रगुप्त यानि की घुप्तवन सहर्सवर्दन और पल्लव और चालुक के यह जो साथवी सदी की बात चल रही थी उसी के कुछ ही दुनों के बाद यानि कि आठवी सदी में भारत में इसलाम की भनक पड़ी यह जो कि यह इसलाम का आगमन हुआ मरू भूम होते हुए भी अरव यातायात का एक बड़ा केंद्र था यानि कि भारत से अगर आप अरव जाएंगे या फिर अरव एरिया को ही आप देखिए साथी अरवेंट एरिया तो वहाँ पर मरूस्तल भूमी बहुत ज़्यादा है लेकिन इसके बाद भी जो अरव देख थे वह यातायात का बहुती बड़ा केंद्र थे और बास्तम में जो अरव ब्यापारी और नाविक थे उन्होंने भारत और यूरोप के वीच समुद्री ब्यापार बढ़ाने में बहुती महत्पूर भूमी का निवाई थी क्योंकि अरव से वे लोग अब समुद्र के रास्ते से भी भारत आने लगे थे अरव में रहने बाले अन्य लोगों में बेदूइन थे बेदूइन क्या थे जो कि घुमकर कवीले के होते थे बेमुक्ष रूप से उन्टा पर ही आसित होते थे जो कि मरुस्तल भूमी में भी स्वस्त रह सकते हैं उसी समय अरव में पैगंबर मुहुम्द साब ने एक नए धर्म की सुरुवात की और यह धर्म का नाम था इसलाम और इसलाम में अल्ला को ही सबसे उंचा माना जाता है और उसके कुछ समय के बाद इसलाम का प्रसाद सबसे पहले कहां पर हुआ उत्री अफरीका में हुआ उत्री अफरीका में कौन से देश है जैसे कि मिस्र है मौरको है तो ये जो देश थे वे उत्तरी अफरीका के देश है उसके अलावा यूरोप के स्पेन इस एसिया के इरान और भारत तक इनका परसार हो गया जो अरव के जो ब्यापारी लोग थे वे इस उपमहादीब के तटी छित्रों में भी इस नए धर्म को ले गए और भारत पर 712 इस भी में मुहमबद विन कासिम ने सिंद उपर सबसे पहले आक्रमन किया तो सबसे पहला जो अरव सासा था जिसने भारत पर आक्रमन किया था वो कौन सा था मुहमबद विन कासिम जिसने की 712 इस भी में भारत पर आक्रमन किया था और देरे देरे भारत में जो मुसलिम सासा ने इसका त्हों के भारत sis भी बहुत पान उनका का उजा दो होगा और फाइनली जो मुसलिम सासा के भारत के रालय के राइला बन गए थे दोस्तों ये तो थी information उस समय की राजनीते गत्विदियों के बारे में तो यहां से आपने देखा कि तीसरी और चौछी सताब्दे से ले करके आपने छटमी सातमी सताब्दे तक के बारे में बात की आप लोगों को काफी कुछ जानकारी मिली होगी वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताईए कमेंट भी कीजिए और साथी साथ वीडियो को लाइक करना बेखुल मत भूलिए इसका प्रक्टिस सेट वो भी हम सौर्व करेंगे तो आप देखते रहिए एकजाम फीवर गुटनाइट दोस्तों